हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप साथी स्वाकत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एलीना फुट रेसिपी में आज हम बनाएंगे बहुत ही डिलेश्यस बहुत ही जाइकिदार और टेस्टी सी दम बिर्यानी की रेसिपी जिसका नाम समते ही बिर्यानी लवर्स के मूँ में पानी आ जाता है बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलेश्यस बनका रेडी होगी और उसकी अरोमा से आपका पूरा किचन महक उठेगा अगर आप भी इस इस टेप को फॉलो करते हुए ये रेसिपी बनाते हैं तो आपकी रेसिपी बिल्कूल परफेक्ट बनका रेडी होगी तो चलिए वीडियो शुरूर करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर करें तो थोड़ा ज्यादा डाल दें बचा हुआ आप किसी दूसरी सब्सी में भी इस्तिमाल कर सकते हैं बेकार नहीं होगा तो बस अब यहाँ गरम हो गया है अब मैं इसमें यह प्यास डाल देती हूं जो हमने काटके रखे हुए थे थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और इस हैं बबबबबबबबबबबबबबब और बस इस तरह से प्यास को चलाते हुए चारो तरफ से अच्छे से फ्राय कर लें और यह देखे बढ़िया से प्यास फ्राय हो गए नहीं मैंने यह प्लेट में निकाल लिया है थोड़ी दिर इनको प्लेट में ऐसे ही रहने दें आप चाहें तो इन्हें किसी टिशू पेपर के उपर भी रख सकते हैं ताकि इनका जो भी एक्स्टर ओयल हो वो निकल जाए तो बस प्यास फ्राय हो गए अब चलते हैं नेक्स्ट वो डाल देते हैं फटा फट से सबसे पहली में डाल रही हैं नमक डाल देते हैं according to taste उसके बाद डालेंगे एक निकली का रज और उसके बाद हम डालेंगे इसमें चार बड़े चमच अधरक लहसुन का पेस्ट अधरक लहसुन का पेस्ट बहुत अच्छा टेस्ट देगा दो चम्मच डाल दें कश्मीरी लाल मिर्च उसके बाद डालेंगे हम आदा चम्मच हल्दी पाउडर उसके बाद डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर बहुत अच्छी खुश्बू आती है इससे भी इसके बाद डालेंगे यहाँ दो से तीन चम्मच डालेंगे ब्रियानी मसाला ब्रियानी मसाला तो ब्रियानी के लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है और इसके बाद डालूंगे मैं यहाँ पे एक चम्मच जीरा पाउडर इसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लें अगर आप चिकन को ओवरनाइट मेरिनेट करके रख रहे हैं तो तेल, दही और प्याज उस समय डालें जब आप उसको बनाएं यानि के एक से दो घंटे पहले तो बस अभी यहाँ पे मैं इसमें ओईल डाल देती हूँ यह वही ओईल है जिसमें हमने प्याज को फ्राइ किया था और प्याज डाल देते हैं प्याज यहाँ पे हम 80% के आसपास डाल देंगे और 20% बचा लेंगे जब हम लेयरिंग करेंगे उसके में काम आएगा और यहाँ मैंने दही डाला है 200 ml के आसपास यह दही है जिसे मैंने फैट कर डाला है अब अच्छे से मिक्स कर दें और इसमें हम मैं डाल दूँँगी पोदीना और हरा धनिया अगर आप जिंजर गारलिक का पेस्ट भी फ्रेश इस्तिमाल करेंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो चलिए बस यह चिकन रेडी है अब हम इसको कुक कर लेते हैं इसके लिए यहाँ मैंने यह बिर्यानी पोट लिया है आप कोई भी मौटे तली का बरतन यूज करें जिससे क्या होगा जब आप बिर्यानी को दम करेंगे तो वो नीचे तली में लगेगा नहीं बस अब मैं इसमें एक बड़ा चमच घी डाल रही हो आप चाहें तो ओयल भी यूज कर सकते हैं बस अब ये जैसे ही घी गरम हो जाएगा हमने जो चिकन मैरिनेट करके रखा हुआ है वो इसमें डाल देते हैं सारा डाल दूँगी मैं इसमें और ये जब चिकन डालने के बाद अब इसको ओपन पेन में ही और तेज आच पे करीब करीब 5-6 मिनिट तक अच्छे से भून ले ज़र आप चाहते हैं कि आपकी ब्रियानी का टेस्ट सूप पब आए तो उसके लिए आपको फ्रेश जिंजर गरलिक पेस्ट फ्रेश कॉरियंडर लीफ फ्रेश मिंट लीफ आप सारे मसाले फ्रेश यूज करेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा बहुत इन्हेंस होता है बहुत फर्क पड़ता है इस चीज का ब्रियानी पर और आप जितना चिकन को भूनेंगे उतना ज्यादा टेस्ट आता है परफेक्ट ब्रियानी बनाने के लिए ब्रियानी में सारे स्टेप बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें एंड तक देखें बहुत ही डिलिशियस ब्रियानी बनकर रेडी होगी तो यहाँ पर मुझे करीब 5-6 मिनिट हो चुके हैं चिकन को बूनते हुए बस अब इस स्टेज पे हम इसमें कुछ और चीज़ें एड कर देते हैं जिसमें मैं यहाँ डाल रही हूँ दो टमाटर जिने मैंने चोटा-चोटा काट लिया है 5-6 हरी मिर्च डाल देते हैं टमाटर बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप चाहें तो इसकिप कर सकते हैं वैसे भी मार्केट में टमाटर बहुत महेंगे हैं तो बस अब यहाँ पे जैसे ही थोड़ा सा ओइल सेपरेट होने लगेगा दो मिनिट टमाटर डालके भून लें और जैसे ऑईल सेपरेट होगा हम इसको लिड लगा देंगे और करीब इसको 10-12 मिनिट तक कुक होने देंगे बस यह लिड लगा देते हैं हम और इसको सिलो आच पे अब 10-12 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि चिकन जो है वह बहुत अच्छे से कुक हो जाए करीब हमें 95% 90-95% ही चिकन कुक चाहिए क्योंकि बाकी का जब हम वह राइस के साथ भी पक जाएगा और यह देखे हैं मुझे 10-12 मिनिट भी हो चुके हैं और चिकन बहुत ही टेस्टी लग रहा है टमाटर भी सारे गल के मैश होकर इसमें मिक्स हो गए हैं बस अब इसको गेस बंद कर देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ तो यहां मैंने यह लॉंग ग्रेंड वासमती राइस लिए आप कोई भी वासमती राइस यूज कर सकते हैं ग्राइस यह चिकन भी बिर्यानी बनाते हैं तो चलिए सबसे पहले इनको तीन से चार वार अच्छे से वाश कर लें ताकि इसका जो सारा निकल जाए और उसकी बाद हम इसको एक घंटे के लिए भीगने को छोड़ देंगे यहाँ मैंने इसको तीन से चार वार अच्छे से दो लिया है बस अब मैं इसमें पानी डाल देती हूँ ताकि राइस जो है वो अच्छे से भीग जाए पानी अच्छे से डाल दें ताकि जो राइस के ऊपर तक पानी आ जाए पानी पूरा राइस को अच्छे से कवर कर ले और इस तरह से एक घंटे के लिए राइस को बिगा दें अब next step लेते हैं राइस कुक करेंगे तो यहां मैंने एक भगवनी में पानी लिया है करीब 4-5 लीटर के आसपास यह पानी होगा पानी थोड़ा ज्यादा ही लें ताकि चावल अच्छे से बॉइल हो सके हैं तो जब पानी एकदम बॉइल मौड में आजा एकदम अच्छे से उबलने लगे तब उस समय में हम डालेंगे खड़े मसाले जिसमें मैंने दो तेज पत्ते डाले हैं दाल चीनी डाली है दो तुकडे और काली मिर्ज डाली है दस से बार अप छोटी इलाइची डाली है पांस से छे लॉंग डाली है बड़ी इलाइची डाली है दो एक चक्रफूल डाल रहे हूँ जावित्री और यहां मैंने डाला ह यह शहाजीरा उसके बार डाल देंगे नमक नमक थोड़ा ज्यादा डालें ताकि पानी एकदम खारा हो जाए तब ही वो चाबल में अच्छे से सैट होगा आदे नीबू का रस डाल दें और यह नीबू भी इसमें डाल दें इससे चाबल एकदम खेले खेले बनेंगे और एक कर्ची चलानी है वरना इस स्टेज पर भी चाबल तूट जाता है उसके बाद जब बॉइल आएगा तब भी हमें चाबल को ज्यादा नहीं चलाना है अब यह देखे यहां पस इसमें एक परफेक्ट बॉइल आ गया है अगर आपने चाबल को एक घंटे पहले भिगाया हु तो बस यहां पर मुझे 5 मिनिट ही लगे हैं और यह चाबल भी 90% को खो गया है अब आप इसको फटा फट से एक ऐसी बड़ी परात या थाली में निकाल लें ताकि चाबल तूटे नहीं और यहां पर इस स्टेज पर आपको जो भी मसाले लगता है आपको हटाना है आपको साहता से इस चिकन को इस ब्रियानी पॉट में अच्छे से फैला लें इससे क्या होगा कि जब हम लियरिंग करेंगे इस पर राइस डालेंगे तो चिकन का जो फ्लेवर है ना वो राइस में बिल्कुल परफेक्ट सारे राइस में आएगा और बहुत अच्छी अरोमा भbelt करते सब कोता चारफ अच्छे से फैलाके डा लें प्यास डालने के बाद हम डालेंगे इसमें ब्रियानी मसाला इसको भी अच्छे से स्तिकटर करते हुए डालें चारर तो पूरे चिकन पर होना चाहिए बस अब रेस डाल कर देते हैं तो यहां मैंने यह धनिया डाल दिया है हरा धनिया उसके बाद थोड़ा से पुदीना डाल देते हैं पुदीना यहां मेरे पास कम था अगर आपके पास ज्यादा है तो ज्यादा डालेंगे तो और अच्छा टेस्ट आता है यह जो प्याज हमने फ्राय किये इससे ब्रियानी में बहुत अच्छा कलर आएगा, सारा डाल दें इसमें, इसके बाद में डालूंगी यहां पर थोड़ा सा ब्रियानी मसाला, और फिर डालेंगे हम इसमें घी, यहां मैंने मैल्टेट गरम घी ही यूज किया है, आप भी गरम घी ही डालें, दो से तीन चमज डाल दें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, यह ब्रियानी का जो टेस्ट है, उसको इन्हेंस करता है, बस अब यह कम्प्लीट हो गई है, सारी लेयरिंग, तो मैं यहां इसको सिल्वर फॉइल से कबर कर रहे हूं, ताकि इसकी हीट इसमें ही बनी रहे, बाहर ना आए, यह इसकी हीट को इसमें रोक के रखेगा, आप इसकी जगा किसी कीले, कपड़े या फिर आटे कभी इस्तिमाल कर सकते हैं, बस अब मैं इस पर लिड लगा दूंगी, और अब हम इसको दम कर लेते हैं, तो दम करने के लिए, यहां मैंने एक तवा लिया है, जिसको मैंने गेस पर रख दिया है, आप भी कोई मोटा तवा यूज करें, इससे क्या होगा, बिर्यानी तली में लगेगी नहीं, और बहुत अच्छे से दम हो जाएगी, पांच मिनिट के लिए गेस चालू कर दें, ताकि तवा थोड़ा सा गरम हो जाए, और उसके बाद हम यह पॉट जो ऐसे ही रखे रहने दें, बहुत अच्छी बिर्यानी बनकर रेडी होगी, बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है, हमारे किचन में तो एकदम महक रहा है इसकी खुश्बू से किचन, तो बस इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, 20-25 मिनिट के लिए, और उसके बाद और बिर्यानी भी दम हो गई है, बस अब मैंने इस स्टेज पे गेज बंद कर दिया है, और 10 मिनिट के लिए इस पॉट को ऐसे ही छोड़ दें, ताकि जो भी राइस है वो अच्छे से एकदम सैट हो जाएं, और यहां मुझे 10 मिनिट भी हो गए हैं, बस अब इसको खोल ल अच्छी होशबू आ रही है, एक बार इस दम ब्रियानी को जरूर बनाएं, बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही टेस्ट यो बहुत ही डिलिश्यस बनकर रिडी होती है, तो यह थी आज की बहुत ही टेस्टी और डिलिश्यस से चिकन दम ब्रियानी की रेसिपी, रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें, और अगर आप हमारे जेनल पर नए हैं तो जेनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्स पॉर वाचिंग